stock trading 360 में दोस्तों मैं आपका फिर से स्वागत करता हूँ एक शॉर्ट टर्म कॉल के साथ, जिस स्टॉक के बारे में मैं बात करना चाह रहा हूँ। KEC INTERNATIONAL लिमिटेड है, आज ही की न्यूज़ है आफ्टर मार्केट के मार्केट आवर्स की। तो बात करते हैं कि बेसिकली ये काम काम क्या करती है कंपनी। तो केईसी जो इंटरनेशनल कंपनी जो है बेसिकली जो कैबलिंग का काम है, एनर्जी में जो ये कैबलिंग होती है, ट्रांसमिशन होता है, उसके ये प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करती है। तो बेसिकली जो कंपनी है वो that engage in engineering, procurement and construction business है इनका। बाकी इसके अलावा जो है इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोडक्ट्स बनाती है। जैसे मैंने आपको बताया कि जो बड़े जैसे टावर होते हैं बिजली के, लाइट्स के, पावर के, तो उसमें ये उसके जो प्रोडक्ट्स हैं कैबलिंग का और जो इक्विपमेंट उसमें यूज़ होते हैं उसकी उसका जो है ये मैन्युफैक्चरिंग करती है। तो इसके अलावा जो इसका जो ग्रुप है, it's it's a part of RPG group, काफ़ी फेमस ग्रुप है आरपीजी ग्रुप, उनके काफ़ी काफ़ी अलग अलग भी सेगमेंट है उनके। तो ऑलरेडी जो है कंपनी जो ग्रुप है वो basically infrastructure, tyres manufacturing, inform IT में और फार्मास्यूटिकल एनर्जी सेक्टर में काम करती है। और अभी जो ये जो ग्रुप है बेसिकली वो हर्ष गोयनका, जो पुराने इन्वेस्टर्स हैं आई थिंक उन लोगों को पता होगा, हर्ष गोयनका एक बड़ा नाम है, काफ़ी ज़्यादा कंपनीज हैं उनकी और काफ़ी अलग अलग सेगमेंट में भी उनके बिजनेस हैं। तो एक बड़े ग्रुप की कंपनी है गाइस, 110 कंट्रीज़ में इनका जो बिजनेस है। और अभी जो इनके हाल ही में जो इनके सीईओ हैं उन्होंने एक, एक स्टेटमेंट दिया है कि उनके पास कुछ 1108 करोड़ के आसपास का उनको ऑर्डर मिला है। और जो ऑर्डर है वो उसमें आईआरसीटीसी जो इंडियन रेलवे है उसका भी इनको ऑर्डर मिला हुआ है। बाकी मिडिल ईस्ट, अफ्रीका और इंडिया से भी इनको जो ओवरऑल जो इनके इनको जो ऑर्डर्स हैं वो जो अभी जो इनके पास जो ऑर्डर हैं वो कुछ 1108 करोड़ के ऑर्डर्स हैं। तो जो इंडियन रेलवे का है वो भी इन्होंने अभी इन्होंने विन किया है। Actually they have won the order from Indian railway as well. तो यहाँ पर एक बड़ी तेज़ी आपको दिखाई दे सकती है। कल हो सकता है कि मार्केट में थोड़ी सी गिरावट हो गाइस, बट ये स्टॉक आपको थोड़ा सा पॉजिटिव पॉजिटिव आपको मोमेंट में ही दिखेगा, क्योंकि न्यूज़ दो ही चीज़ों से स्टॉक ट्रेड करता है गाइस, या तो रिजल्ट्स के बेस पर या फिर मार्केट में कुछ सेंटिमेंट्स पॉजिटिव हो तो, या कुछ ऑर्डर्स या एक्विजिशन या कोई बड़ा इन्वेस्टर जब उस किसी कंपनी को बाय करता है तो तभी उसमें तेज़ी आती है। तो अभी आप देखेंगे कि 24 का इसका पी ए, इंडस्ट्री पी ए है और 32 का स्टॉक का पी ए, तो वैल्यूएशन भी ऑलमोस्ट सही है। 11,000 करोड़ की कंपनी है, मार्केट कैप की कंपनी है। बुक वैल्यू की बात करूँ तो एक सौ इकतालीस रुपये की बुक वैल्यू है और चार सौ उनतीस रुपये पर ट्रेड कर रहे हैं। तो अगर ऑल टाइम हाई से बात करूँ तो गाइस काफ़ी अच्छी वैल्यूएशन पे आपको मिल रहा है स्टॉक। और 14% का इसका आर ओ सी ई है, आर ओ ई की बात करूँ तो 10% का है। कंपनी पर तीन हज़ार पैंसठ करोड़ का डेट है। कंपनी पर डेट ज़्यादा नहीं है गाइस, रिजर्व देखेंगे तो आप इनके रिजर्व रिजर्व जो है वो पॉजिटिव है, तो डेट कोई बड़ा इशू नहीं है। छः महीने में कोई खास रिटर्न नहीं दिया है, तीन महीने में पंद्रह परसेंट का रिटर्न दिया है।
और काफ़ी अच्छी अभी आपको ये रेट पर मिल रहा है। गाइस आप बात करें इसकी सेल्स की तो तीन हज़ार तीन सौ करोड़ के आसपास की सेल्स हुई थी इनकी जून क्वार्टर में, इस इस बार इस क्यू वन क्वार्टर में, और मार्च क्वार्टर में जो थी वो बयालीस सौ करोड़, चार हज़ार दो सौ पचहत्तर करोड़ की सेल्स हुई थी और जून क्वार्टर में पच्चीस सौ चालीस। तो जून, पिछले साल जून के क्वार्टर में कंपनी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। इसके अलावा मैं बात करूँ अगर इसके नेट प्रॉफिट की तो जो छियालीस करोड़ का नेट प्रॉफिट था इनका जून क्वार्टर में पिछले साल, वो इकतीस करोड़ का रह चुका है। तो यहाँ पर थोड़ा सा निगेटिव है रिजल्ट, अगर मैं बात करूँ रिजल्ट्स की तो थोड़ा सा निगेटिव हुआ है रिजल्ट्स, और बट क्योंकि ऑपरेटिंग प्रॉफिट कहीं ना कहीं डिक्रीज़ हुआ होगा, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो इनका दो सौ बावन करोड़ का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट था वो एक सौ अड़सठ करोड़ का रह चुका है। बट कंपनी के पास जैसे अभी काफ़ी अच्छे ऑर्डर्स जो हैं कंपनी के पास, आप काफ़ी अच्छे ऑर्डर्स हैं जो इनकी बुक वैल्यू जो है वो काफ़ी बढ़ती हुई दिखाई देगी आपको। ग्यारह सौ आठ करोड़ कोई छोटा मोटा ऑर्डर नहीं होता गाइस, एक बहुत बड़ा इसमें मैं कह सकता हूँ कि बहुत बड़ी तेज़ी आ सकती है इस स्टॉक के अंदर। आपको शॉर्ट टर्म में तीस से चालीस परसेंट मिनिमम आपको ये स्टॉक दे सकता है, और बाकी क्यू टू भी इसके शानदार ही आएंगे। जिस तरह से कंपनी ने ऑर्डर्स दिए हैं तो उसको फुलफिल करने के लिए कंपनी आपको अच्छे प्रॉफिट और अच्छे नेट प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी आपको बढ़ते हुए दिखाई देंगे इस स्टॉक में। तो जैसा मैंने आपको बताया तीन हज़ार करोड़ के आसपास के कंपनी के पास डेट हैं, तो और पैंतीस सौ करोड़ की कंपनी के पास अभी रिजर्व पड़े हुए हैं। तो कंपनी जो है वो डेट फ्री, डेट फ्री है ऑलमोस्ट। और इसके अलावा जो मैं बात करूँ इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की, तो इक्यावन परसेंट की जो हिस्सेदारी है वो प्रमोटर्स की है और बारह परसेंट की F I Is, D I Is भी इसमें इन्वॉल्व हैं। डी I Is की होल्डिंग भी अच्छी खासी है गाइस, छब्बीस परसेंट की हिस्सेदारी है। पब्लिक की होल्डिंग मात्र नौ परसेंट की है, जो कि एक पॉजिटिव साइन है मेरे हिसाब से गाइस। तो जिस हिसाब की, जिस तरह की न्यूज़ आई है, अभी ग्यारह सौ आठ करोड़ का इनको ऑर्डर्स मिला है अभी हाल ही में after market orders, market hours, after market hours आप इसको ग्यारह सौ आठ करोड़ का जो ऑर्डर्स मिला है उसके लिए, उसके बारे में मतलब जो कंपनी के सीईओ हैं उन्होंने स्टेटमेंट दिया है कि हमने जो है इंडियन रेलवे से जो ऑर्डर है वो उसको विन किया है बेसिकली। तो एक बड़ा मूवमेंट आपको ये स्टॉक दिखा सकता है। छः सौ रुपये के लेवल पर ये स्टॉक आपको शॉर्ट टर्म में दिख, जाते हुए दिखाई दे सकता है। बाकी लॉन्ग टर्म में भी आप इसको होल्ड कर सकते हैं। सही वैल्यूएशन पर आपको मिल रहा है, सही प्राइस में आपको मिल रहा है। तीन हज़ार, सोचो गाइस कि आप तीन हज़ार, ग्यारह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है कंपनी का और ग्यारह सौ आठ करोड़ का इनको ऑर्डर मिला है। वन बाई टेन परसेंट का जो इसका आप मार्केट कैप आप देखेंगे, उसका मार्केट कैप का वन बाई टेन परसेंट जो है उसके पास ऑर्डर है फ़िलहाल। तो जिसको फुलफिल करना होगा, आगे भी अगर ऐसा ही कंपनी परफॉर्म करती रहेगी तो गाइज़ ये अच्छे आपको रिजल्ट्स दे सक, दे सकता है। इंफ्रास्ट्रक्चर के वैसे भी आपके पोर्टफोलियो में इंफ्रास्ट्रक्चर के कुछ ना कुछ शेयर्स आपके पास होने चाहिए।
तो मेरे एंड से बाय कॉल है guys for short term and for long term as well. But आप लॉन्ग टर्म अगर आपको रखना है तो Q2 पर भी नज़र रखिए। अगर Q2 आपका इसका रिजल्ट निगेटिव आता है देन आप वहाँ पर शॉर्ट कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं स्टॉक्स, और बाकी अपनी पोजीशन अकॉर्डिंगली आप बना सकते हैं। बाकी अभी शॉर्ट टर्म में आप इसको कल बाय कर सकते हैं, आपको अच्छे खासे 30 से 40% के रिटर्न ये स्टॉक दे सकता है। तो so thank you so much guys for watching this video. If you like this video please like and subscribe my channel, and also consult with your uh, financial advisor before you buy any stock recommended by this channel. So thank you so much guys and all the best.